हालो एबरिबन वेलकम अगईन रेल आनालिसिस का जो चैप्टर हम पढ़ रहे थे रोता सीक्वेंसेज दो वीडियो दो लेक्चर वेंगें जिसमें कंवर्जेंट सीक्वेंस और डाइवर्जेंस सीक्वेंस के बारे हमने लास्ट वीडियो में देखा था तो आज का जो वीडियो हम करने जा रहे हैं वो कंवर्जेंस सीक्वेंस के एक थियोरम मेंने लखी हुई है जो बहुत इक्वेंस में हुची जाती है बहुत इंपोरेंट थियोरम है कि Every Convergence Convergent sequence is bounded, but the converge is not true. अब description में जागर के पुराने दो वीडियोज देख सकते हैं, क्योंकि उनी दोनों वीडियोस को देखने के बाद आपको sequences के बारे में समझ में आयेगा, डिटेल में, तो Convergent sequence की अगर हम बात करें, डेफिनिशन में हमने देखा था कि किसी भी sequence को कि हमने कन्वर्जेंट बोला था कन्वर्जेंट का मतलब या था कि अगर कोई भी सेख्वेंस हमने निकाला ए एवन एटू आज तरी अगर यह जो वैल्योग हैं एक पैटिकुलर फाइनाट वैल्यू की ओर टेंड होरी थी यह सिरीज अगर तो ऊसकेस में इसको अगर यह को दाइवर्जेंट बोलता है तो अगर हम बात करेंगे मैं एक जनरल आइडिया आपको देरेंगों सबर्द का आपको बुक्स में डफिनिशन के को अलग-लग कण डेफिनिशन मिलते रहे हे एक जनरल आइडिया में आपको दिया भी काण बिदेखिए थी कि यह जो सीक्वें काफी detail में उन्हें आपको explain किया था, numerical भी कराया थे तो अगर ये condition किस sequence में satisfy होती है तो हमने कहा था कि जो an sequence है ये किस point की और converge हो रहा है l तो इसको हमने, जो l आया था इसको हमने sequence के क्या बोला था, limit बोला था तो ये हमने इसके पिछले वीडियो में देखा था तो आपको ये proof करना है कि अगर कोई भी sequence convergent है तो वो bounded होगा लेकिन अगर sequence bounded है तो converge हो ऐसा जरूरी नहीं तो पहला case हम ये मान के चल रहे है पहले statement को देखता है हम ये मानना था है कि let n be a convergent sequence ये माल लिए हमने कि ये sequence convergent है और sequence convergent है तो इसके कोई ने कोई limit आएगी तो हम ये माल ने था है कि let the limit of the sequence is l for all n greater than equal to m इसका मतलब मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में कि जो sequence है a1, a2, a3 होगा क्या ये sequence में जब हम जैसे जैसे और बढ़ रहे थे तो जो values के बीच में difference था हो कम होता जा रहा था एक कोई न कोई ये जो a1 है ये n की value 1 रखने पर हमको value मिली है n की value हमने 2 रखी है तो फिर ये a2 हमको मिला है तो ये सारे की सारी values हमको n के different values रखने के बाद ही हमको यह सारी वेल्यूज मिली है तो एन की कोई ने कोई वेल्यू ऐसी मिलेगी आपको जिसके बाद आपका जो कंजिकेटिव टर्म्स का डिफेंस है वो बहुत जाद अगाएगा और बहुत जाद अगाएगा मतलब एफसालेंस से छोटा एगा जो मैंने डेफिनि तो वाइड डेफिनिशन देर एग्जिस्ट एपसालेंग ग्रेटर देन जीरो सज्दैट क्या होगा कि यह जो एन माइनस एल है यह किस से छोटा आ रहा था एपसालेंस है फॉर और यह डेफिनिशन थी अब हम यह माल लेता हैं कि जो एपसालें है उस एपसालेंग पर्टिकुलर वैलू के हम कंसिद्र करने के बाद आगे का सॉल्यूशन करेंगे तो हम यह माल लेता है कि एपसालें जो है let epsilon is equal to 1 कोई भी value consider कर सकते हैं ज़रूरी नहीं कि हम 1 consider करे हैं आप half भी consider कर सकते हैं क्योंकि epsilon जो होता है बहुत एक छोटी quantity होती है तो 1 से बड़ी value आप ना लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा epsilon हमने ये ले लिया therefore we have an minus l less than 1 हो गया अगर ये mod हटता है तो आपको पता है क्या होता है minus 1 less than an minus l epsilon मौट हटा दिया हमने तो ये l तीनों में अगर हम add करेंगे तो l minus 1 an और l plus 1 तीनों में l एट कर दिया अब इस equation को द्यान से देखिए आप इस equation का मतलब क्या है जो sequence है वो an है तो हर एक टर्म a1, a2, a3, a4 जितने भी टर्म्स आ रहे हैं वो आप देखिए l plus 1 से छोटा ही आ रहा है और l minus 1 से बढ़ा आ रहा है तो कहीं न कहीं आपको यहां से यह पता लग रहा है कि यह जो an की value है वो bound होगी बाउंड होगी क्योंकि इसकी upper bound भी आपको मिल रही है और इसकी lower bound भी मिल रही है अगर अपर और lower bound दोनों मिलती है तो उस sequence को bounded sequence बोलता है यह मने आपको इसके पहले के वीडियो में भी पताया था इसको थोड़ा सा और आगे simplify करते हैं let k maximum of a1, a2, a, m-1 और l plus 1 क्योंकि an के sequence है a1, a2, a3, a4 यह सारी इसकी values होंगी और इन values में जो an है वो l plus 1 से छोटा आ रहा है हो सकता है कि इन में कुछ और values ऐसी है आपको मिल जाएं जो पूरा sequence हमारा था वो sequence में जो सबसे बड़ी value है उस बड़ी value को हमने capital k माल लिया and small k हमने माल लिए minimum of a1, a2, m-1 और l-1 इसमें जो सबसे बड़ी value हो हुआ हमने capital k माल लिया इसमें जो सबसे छोटी value है उसको हमने small k माल लिया अब आप फिर से equation 2 में आईए now from 2 जो an था उस an की अगर हम बात परें तो an l plus 1 से छोटा आ रहा है तो हो सकता है l plus 1 इसमें सबसे बड़ा रहा हो या फिर l plus 1 से कोई और value सबसे बड़ी value मिल जाएगी तो ये जो an है वो capital k से छोटा आजाएगा और small k से बड़ा आएगा और इसका क्या मतलब है कि जो sequence हमारा an है उस sequence का हर एक term capital k से छोटा है और small k से क्या है बड़ा है तो इसका क्या मतलब हुआ कि जो हमारा sequence हमको दिया हुआ था क्योंकि इसके maximum और minimum value हमने लिए तो यहां पर equal to का sign भी लगाना पड़ेगा हमको तो it means the sequence an is bounded तो हमने sequence convergent लिया था तो convergent अगर sequence है तो sequence bounded होगा यह हमने आप पर प्रूफ किया अब इसका converge जो है वो true नहीं होगा यह हमको प्रूफ करना है तो हम एक sequence ले लेते हैं an equal to minus 1 की power n इस sequence को गर हम देखें तो minus 1 फिर 1 फिर minus 1 फिर 1 तो आप देखें इस sequence जो है bounded तो है क्यों क्योंकि इसकी सबसे बड़ी value plus 1 है सबसे चोटी value minus 1 है तो इसका मतलब यह bounded तो है लेकिन आप इस sequence में देखें इस sequence की सिर्फ दो values आ रही है या तो minus 1 या फिर plus 1 और किसी भी sequence को convergence sequence कब कहा जाता है जब वो series आगे बढ़ते बढ़ते किसी particular value की और टेंट हो जाए यह value को आगे बढ़ते जितने भी आप terms बढ़ाते रहेंगे आपको यह तो plus 1 मिलेगा अंधर या फिर minus 1 तो एक particular value की और यह series और epsilon से छोटा आ जाए for all n greater than equal to m ऐसा कोई भी आपको epsilon यहा पर नहीं मिलने जा रहा है क्योंकि जो sequence है उसमें हर एक term के बाद या तो minus होना रहा है या प्लेस होना रहा है तो जो series है एक particular term की intent नहीं हो रही है तो it means therefore the sequence an is not convergent इतना आपको लिखने के जोदी आप ऐसे भी directly स पाद जो consecutive terms है उनका जो difference है बहुत कम होता जाता है लेकिन यहां पर ऐसा गया है starting से जो difference है वो throughout पूरी series में भी रहना है आप चाहे कोई भी term इसमें ले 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 तो यह sequence bounded तो था लेकिन convergent नहीं आ रहा है तो theorem बहुत important है इसको ध्यान से आप समझेंगे तो तब आपको समझ में आएगी क्योंकि इसका जो first part था कि conversion sequence is bounded उसको थोड़ा ध्यान से समझने की जुरूत है हाँ पर conversion sequence के कुछ numericals और देखते हैं हम अभी कुछ numericals बैने यहां पर लिखे हुगा है जिसमें आपको हर एक question का limit का answer निकालना है इस सारे sequences आपको दिये हुगा है कि यह जो sequence है sequence को आपको प्रूफ करना है कि Convergent है किस point की और 2 की और यह series यह sequence 3 by 4 यह sequence 1 by 2 और यह sequence 2 की और converge हो रहा है यह आपको प्रूफ करना है लेकिन आपको यूस करना है definition का तो definition का यूस अगर आपको करना है तो आपको पूरा systematic तरीके से solve करना होगा पहले कि दो पार्ट में solve कर दे रहा हूं बाकि दोने parts आप solve करें उसी तरीके से जैसे मैं इनको कराऊंगा अच्छा अगर हम बात करें कि इस question में अगर सिर्फ यह लिखा हो show that this अगर आपको सिर्फ यह प्रूफ करना है कि लिमिट n tends to infinity 2n plus 1 upon n plus 3 अगर इक्वल chief to prove करना और ये वर्ट नहीं लिखा है कि आपको definition का use करके इसको proof करना है जैसे this question of mention है कि use definition यह used definition of limits अगर लिखा होगा तो आपको definition का use करके करना है अगर question में सिर्फ show that ये लिखा होगा है तो उस case में आपको यह करना है कि आप इसमें से दोनों मैं से उपर नीचे एन कॉमन ले लिए एन कॉमन लिए तो क्या एगा टू प्लस वन अपॉन और यह आजएगा वन प्लस थ्री अपॉन एंट लिमिट एंट इंट्स टू इंट्टी एंट से एंट कैंसल रहागा लिमिट लगाएंगे तो तो प्लस वन अपॉन इंट्टी जीरो थ्री अपॉन इंट्टी जीरो कितना आजाएगा टू तो पड़े इजली आप इन कॉस्टिंस को सॉल्ट कर सकते हैं अगर सिर्फ शो डाइट लिखा हुए तो लेकिन यहां पे जो कुशन लिखा हुआ है इसमें हमको डेफिनिशन क का यूज करना है तो डेफिनिशन का यूज करके हमको कैसे सॉलुशन निकालना होता है यह आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ फिर दुबारा से मैं आपको यहां पर फिर से बता रहा हूं दो पार्ट्स क्या करना होता है हमको पहले सॉलुशन में जो सीक्मेंस है एन व 2N plus 1 upon n plus 3 L क्या था जो लिमिट आपको प्रूफ करनी है 2 तो यह हो जाएगा 2N plus 1 minus 2N minus 6 upon n plus 3 2N से 2N cancel हो गया minus 5 यहनके 5 upon n plus 3 तो हमको करना क्या होता है कि A N minus L का mod निकालना होता है और A N minus L का mod निकालने के बाद जो value आ रही है अगर इस value के हम बात करें इसे sequence यह जो step आ रहा हो आ रहा है mod A N minus L equal to 5 upon n plus 3 अगर मैं सिर्फ 5 upon n लो तो यह 5 upon n plus 3 है अगर आप बड़े नमबर से किसी नमबर को divide करो और छोटे नमबर से divide करो तो यह वाला term जो है इससे बढ़ा आएगा यह clear है कि यह जो A N minus L है वो equal to आ रहा था 5 upon n plus 3 और 5 upon n plus 3 जो है 5 upon n से छोटा होगा और इसको हमने मालने less than epsilon इसका मतलब अगर हम इसको मैं cross multiply करों तो 5 upon epsilon क्या हो जाएगा less than n तो जो A N minus L है वो less than epsilon है कब जब 5 upon epsilon किस से छोटा है n से let m is a positive integer सब मैंने आपको इसके previous वीडियो में भी बताया था positive integer such that m हमने ले लिया greater than 5 upon epsilon कहने का मतलब यह है कि अगर n की value तो कि n क्या है n क्या है इसके जो sequence है उसके अलग लग terms हम निकालेंगे तो n की help से निकालेंगे तो जैसे ही n की value इससे बड़ी हो रही है तो उस case में यह series जो है converge हो जारी है क्योंकि इसका जो mod है छोटा आ रहा है epsilon से तो अगर m को हम इससे बढ़ा ले ले तो इसका मतलब m एक particular term ऐसा हमने ले लिया जो 5 upon epsilon से बढ़ा है तो it means यह जो sequence है वो convergent हो जाएगा और convergent होगा तो limit n tends to infinity an an means 2n plus 1 upon n plus 3 equal to kitnā आजाएगा जो हमने L लिया हुआ था L कितना लिया हुआ था ? L है लिया हुआ था ? 2 तो equal to kitnā आजाएगा 2 और यही हमको यहां पर प्रूव करना है इस question में तो आपको करना क्या है जो sequence आपको दिया जा रहा है उस sequence का जो nth term है उससे हमने जो limit हमको proof करना है उसको minus करके उसको mod निकालना है और उसको epsilon से छोटा proof करना है और जैसे ही वो proof हो जाएगा तो वो sequence है वो convergent हो जाएगा यह definition का use करके हमने निकाल रहा है ऐसे second वाले में आते हैं second part में आप देखिए 3N minus L upon 4N plus 5 L कितना है यहाप है 3 upon 4 now A N minus L का mod निकालेंगे तो कितना हैगा 3N minus 1 upon 4N plus 5 minus 3 by 4 कितना हो जाएगा 12N minus 4 minus 12N minus 15 upon 4 into 4N plus 5 तो यह कितना आ गया minus 19 का mod दिखनेंगे तो plus 19 4 4N plus 5 तो आप देखिए जो A N minus L का हमने mod निकाला था वो A N minus L का जो mod आ रहा है वो कितना आ रहा है 19 upon 4 into 4N plus 5 आ रहा है अब अगर हम बात करें यह जो sequence है यह इसके तो equal आ रहा है 19 upon 4 into 4N plus 5 के equal तो आ रहा है लेकिन इसी sequence को इसको जहन से देखिया आप A N minus L जो है 19 upon 4 into 4N plus 5 आ रहा है तो अगर मैं इसको less than लिखना चाहूं तो यह less than किस से हो जाएगा यह 19 upon 4N से छोटा होगा उव्यस है कि जितना terms आप नीचे से इसमें से हटाते जाओगे वो term divide उनके पास उतना बड़ा हो जाएगा तो यह जो term है 19 upon 4N से छोटा होगा और यह term जो है 19 upon N से छोटा होगा 19 upon N से छोटा होगा और इसको हमने मानने less than epsilon इसका मतलब 19 upon epsilon किया है N से छोटा है तो taking M a positive integer positive integer greater than 19 upon epsilon 19 upon epsilon अगर N से 19 upon epsilon से बड़ी value अगर आप एन ले रहे हो तो उस case में इसका जो mod है वो किस से छोटा आ रहा है epsilon से छोटा आ रहा है therefore A N minus L, A N minus L का मतलब 3N minus 1 upon 4N plus 5 minus L कितना नहीं था 3 by 4 less than किया epsilon for all and greater than equal to M तो यह जो sequence है यह epsilon से छोटा रहा है इसका mod इसका मतलब therefore the sequence is convergent and limit of this sequence is 4N plus 5 is equal to कितना हो जाएगा 3 by 4 जो L है अगर इसको आपको directly solve करना है जैसे मैंने अभी आपको बताया कि definition का use करके अगर आपको नहीं करना है इसमें तो आपको क्या करना है और इसमें root N दोनों में distribute कर देना होगा तो definition का use करके कैसे question solve करना है मैंने आपको बताया theorem बताई कि theorem जो convergence sequence होता है वो bounded होता है लेकिन जो bounded sequence है वो ऐसा जरूरी नहीं है इन theorem और questions को आप solve करें कोई problem होती है तो आप comment कर सकते है ज offenses optimize करें के झारव बताई कि हम आप झारव मारो खो थो झारव जने पर में ऑज़cej है झारव कमार दो प ख़स्य नहीं है